आज से पहले आपने शकरकंदी की ऐसी वाली वीडियो कभी देखी नहीं होगी पूरे यूट्यूब पे तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा यूनिक होने वाली है। तो शकरकंदी, उबली हुई शकरकंदी आपको यहाँ पे ले लेनी है। शकरकंदी कैसे उबालते हैं अलग अलग तरीके से, मैंने बहुत सारी वीडियोस अपने चैनल पे अपलोड कर रखी है। तो एक शकरकंदी को आपको अच्छी तरीके से मैश कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैं मैश कर लेती हूँ शकरकंदी को, sweet Potato को। तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरीके से इसे मैश कर लिया है। अब एक रोटी आपको यहाँ पे ले लेनी है, चपाती रोटी। अब इसके ऊपर आपको अच्छी तरीके से शकरकंदी को अप्लाई कर लेना है। तो देख सकते हो फ्रेंड, ऐसे ही आपको अच्छी तरीके से इसके ऊपर अप्लाई कर लेना है। अगर एक बार आपने ये वाली रेसिपी ट्राई कर ली तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली ये रेसिपी। इसे अच्छी तरीके से पूरी रोटी में आपको अप्लाई कर लेना है। तो देख सकते हो फ्रेंड, पूरी रोटी में मैंने यहाँ पे अप्लाई कर लिया है और ऊपर से थोड़ा सा आपको शक्कर ऐड कर लेना है। अगर आप शक्कर यहाँ पे ना ऐड करो तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, पर थोड़ा सा टेस्ट के लिए अगर आप बच्चों वगैरह को दे रहे हो तो शक्कर को थोड़ा सा आप ऐड कर लीजिए। शक्कर यहाँ पे ऐड करने के बाद आपको ऊपर से ऐड करना है घी। घी से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है शकरकंदी के ऊपर। तो घी आपको ऐसे ही ऊपर से अप्लाई कर लेना है। ये मेरे पास गाय का घी है तो मैं गाय का घी यहाँ पे यूज़ करूँगी। अगर आपके पास जो भी घी अवेलेबल हो आप यूज़ कर सकते हो। तो घी लगाने के बाद तो घी लगाने के बाद आपको इसे रोल कर देना है। अगर आपके बच्चे रोटी वगैरह नहीं खाते तो ये हेल्दी रेसिपी ज़रूर खाएंगे। तो ऐसे ही आपको इसे टाइट रोल कर लेना है और इसे आपको कट कर लेना है। तो चलिए इसे मैं कट कर लेती हूँ दो से तीन पार्ट में। तो एक बार ये रेसिपी आप ज़रूर बनाइए। अगर मुझे फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर कीजिए, अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो Subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो।